Hello friends, welcome to JCECEB Xam Info. दोस्तों, JCECEB Xam Info में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं एक important notice related to BEd में एडमिशन के लिए उसका काउंसलिंग से रिलेटेड। तो जैसा कि दोस्तों, बीएड का चार राउंड में काउंसलिंग हो गया है और सबका जो है लिस्ट आ गया है, फिर भी सीट जो है बाकी रह गया है, क्योंकि बहुत सारा प्राइवेट कॉलेज और फ़ी इतना ज़्यादा है कि स्टूडेंट जो है एडमिशन नहीं कराए हैं, जिसके वजह से बहुत से कॉलेज में अभी भी सीट बच गया है। तो JCECEB board ने एक अंतिम मतलब बोल सकते हैं लास्ट ऑनलाइन साक्षात्कार जो है उसी के लिए एक यहाँ पे एक महत्वपूर्ण सूचना नोटिस जारी किया है। तो क्या है, कब तक चलेगा, उसका काउंसलिंग का डेट क्या क्या इम्पोर्टेंट है, उसमें डेट्स वगैरह सारा कुछ हम इसमें देखेंगे। तो चलिए देखते हैं कि शैक्षणिक सत्र 2020-22 में बीएड पाठ्यक्रम बीएड कोर्स में नामांकन हेतु अंतिम ऑनलाइन साक्षात्कार से संबंधित महत्वपूर्ण सूचना। तो बीएड कोर्स में आप देख सकते हैं कि 15 अप्रैल 2021 आयोजित की जा रही है। कितना तारीख से? 15 तारीख से। चतुर्थ साक्षात्कारों से अनुशंसित अभ्यर्थियों के नामांकन मतलब फोर्थ राउंड काउंसलिंग होने के बाद रिक्त बचे सीटों पर नामांकन हेतु अंतिम ऑनलाइन साक्षात्कार जो है यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद है, इस साक्षात्कार में वैसे सभी अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं जो पूर्व जो है आयोजित साक्षात्कारों में शामिल नहीं हुए हैं या जिन्हें उन साक्षात्कारों में सीट आवंटन नहीं हुआ है। मतलब कहने का है कि जो जो पहले एडमिशन कहीं करा चुके हैं वो अगर कॉलेज बदलना चाहते हैं वो लोग भी इसमें शामिल हो सकते हैं, और जो पहले से कोई भी काउंसलिंग में शामिल नहीं हुए हैं कोई भी राउंड में, तो वो लोग भी इसमें शामिल हो सकते हैं। साथ ही वैसे अभ्यर्थियों जो पूर्व के साक्षात्कारों से नामांकित है तथा रिक्त बचे सीटों पर संस्थान परिवर्तन कराना चाहते हैं वे भी इस साक्षात्कार में शामिल हो सकते हैं। यदि अंतिम ऑनलाइन साक्षात्कार में उन्हें सीट आवंटित होता है तो उन्हें नए आवंटित संस्थान में नामांकन लेना अनिवार्य होगा, क्योंकि उनके पूर्व का नामांकन स्वतः रद्द हो जाएगा। कहने का मतलब है कि अगर कोई स्टूडेंट अगर कहीं पे करा रहे हैं एडमिशन या कहीं पे सीट अलर्ट होता है, अगर इस लास्ट राउंड काउंसलिंग में अंतिम जो ऑनलाइन काउंसलिंग हो रहा है पंद्रह अप्रैल से, तो वो लोग को जो पहले कहीं लिए हैं वो ऑटोमेटिक क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। आपको इसमें जो मिलेगा उसमें आपको एडमिशन लेना अनिवार्य होगा। इसीलिए जो पहले एडमिशन करा लिए हैं फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड में, वो लोग सोच समझ करके यहाँ पे क्या करें कि कॉलेज को चूज करें और एडमिशन में पार्टिसिपेट हो, नहीं तो फिर आपका फिर जो है वो स्वतः रद्द हो जाएगा। तो टाइम स्केड्यूल हम लोग अगर देखेंगे कि कब से कब तक होगा, तो time schedule for last round का है अंतिम ऑनलाइन साक्षात्कार के लिए बीएड का 2020 के लिए। तो ऑनलाइन एडिट इन कैटेगरी अगर है कोटा में obtained marks percentage state of passing university by all eligible candidates के लिए, तो ये सब आप कर सकते हैं अपना एप्लीकेशन के साथ एडिट वगैरह 15 अप्रैल 2021 के। उसके बाद है कि publication of final state merit list of last round of counselling जो होगा उसका फाइनल स्टेट मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा सोलह अप्रैल को। उसके बाद online registration and choice filling for seat allotment जो होगा उसका आप काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग कैसे करना है वो जो है सत्रह अप्रैल से लेके अठारह अप्रैल के बीच आप कर सकते हैं। तो दोस्तों जो जो इसमें पार्टिसिपेट हो रहे हैं वो लोग अगर फोर्थ राउंड का देखना चाहते हैं मेरिट लिस्ट वगैरह और अलॉटमेंट लिस्ट तो आप आई बटन से देख सकते हैं, या प्ले लिस्ट में जाके बीएड का एक सेपरेट प्ले लिस्ट बना हुआ है वहाँ पे आप जाके बीएड का प्ले लिस्ट में भी आप देख सकते हैं। सारा का सारा वहाँ पे हर एक राउंड का वहाँ पे दिया हुआ है, कहाँ पे कितना कॉलेज है और किस राउंड में कितने स्टूडेंट ने एडमिशन कराया, सारा कुछ इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पे मिल जाएगा। और अगर चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको JCECEB से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। साथ ही यहाँ पे उसके बाद देख सकते हैं कि issue of provisional seat allotment letter जो होगा वो 21 अप्रैल से 23 अप्रैल के बीच होगा। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, अगर किसी कॉलेज में आपको सीट अलॉट होता है तो उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होगा और साथ ही एडमिशन जो होगा वो भी 21 अप्रैल से 23 अप्रैल के बीच ही होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं दिया हुआ है कि नामांकन हेतु किसी आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं होने पर आरक्षित सीटों का विनियमन झारखंड सरकार के कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग के ज्ञापन के रांची इतना के निर्गत संकल्प के अनुसार किया जाएगा। मतलब कोई अगर मान लीजिए फिजिकल कैटेगरी से है या फिर एस सी एस टी से है, वो लोग अगर स्टूडेंट नहीं है तो क्या करना है कि वो सीट को जनरल में या फिर दूसरा कैटेगरी में दे दिया जाएगा, वही यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये था एक इम्पोर्टेंट बीएड काउंसलिंग से रिलेटेड। इसका नोटिस आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ टेलीग्राम का, वहाँ से ज्वाइन हो जाइए। साथ ही आपको जो है फ्यूचर जितना भी आएगा PDF वो भी आपको मिलेगा, और जो पहले चला गया है PDF वो सब भी आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video, keep supporting, keep watching, thank you very much.